सोने के आज के दिन में क्या भाव रहे चार बड़े मुख्य शहरों के अंदर, उसके बारे में हम ये वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। और मेरा भी जो है क्या मानना है सोने के भाव को लेकर, आने वाले समय में सोना बढ़ेगा या कम होगा, उसके बारे में भी हम जो है वो यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो पहले बात करते हैं अहमदाबाद के बारे में। एक ग्राम, आठ ग्राम, दस ग्राम के चौबीस कैरेट के जो भाव है वो यहाँ पर आपके सामने आ रहे हैं। फिर जो है वो मुंबई के भाव जो है वो आपके सामने दोस्तों मैं ला रहा हूँ। अब बात कर लेते हैं कोलकाता के क्या भाव रहे, उसके बारे में भी जो है वो हम देख लेते हैं। और अब जो है वो दिल्ली के बारे में भी देख लेते हैं। तो लगभग लगभग चौबीस कैरेट में इकसठ हज़ार आठ सौ नौ सौ के भाव जो है वो सभी बड़े मुख्य शहरों में रहे हैं। बाईस कैरेट के जो भाव है वो यहाँ पर आपके सामने रख रहा हूँ दोस्तों, अहमदाबाद, मुंबई और फिर जो है वो कोलकाता और उसके बाद जो है वो दिल्ली। उसमें लगभग बाईस कैरेट में छप्पन हज़ार छः सौ से सात सौ के आसपास जो है वो सभी बड़े मुख्य शहरों में आज के दिन में बाईस कैरेट के सोने के भाव जो है वो रहे हैं। तो दोस्तों सोना जो है वो पिछले कई सारे दिनों से जो है वो लगातार तेज़ी कर रहा है और मेरा मानना है कि सोना जो है वो और तेज़ हो सकता है अगर हम सोने में जो है वो इकसठ हज़ार चार सौ का जो लेवल है वो हम ऊपर की तरफ काटे। हम ये भाव बात कर रहे हैं दोस्तों एम सी एक्स के भाव, आप ये थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि अभी एम सी एक्स के भाव में और सराफा बाज़ार में काफ़ी अंतर आ रहा है। तो इकसठ हज़ार चार सौ पाँच सौ का लेवल जो है वो सोने में हमें एम सी एक्स के ऊपर ध्यान में रखना चाहिए। ये लेवल अगर ऊपर की तरफ हम रुकते हैं तो लगभग लगभग बासठ हज़ार से लेके बासठ हज़ार पाँच सौ के आसपास के भाव जो है वो हमें सोने में दिख सकते हैं, ऐसा मेरा मानना है। सोने में गिरावट की उम्मीद हम कर सकते हैं दोस्तों अगर जो है वो उनसठ हज़ार पाँच सौ का लेवल नीचे की तरफ काटे तो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। धन्यवाद।